बिहार बिध्याले परिक्षा समीति की ओर से आयोजित मैट्रिक की बारसिक परिक्षा और सीबी एसई की दसबी और बारवी बोट की परिक्षा आज से सुरू हो गई बता दे कि बिहार बोट की मैट्रिक परिक्षा ताइस फर्वरी तक चलेगी बहीं 1585 किंद्रों पर करीब 16 लाग से अधिक परिक्षा ती मैट्रिक परिक्षा दे रहे हैं बिहार बिध्याले परिक्षा समीति की गाइडलाइन के अनुसार देर से आने पर बौंडरी फांद कर सेंटर में परवेश करने वाले चात्रों को दो बर्स के लिए परिक्षा से निस्कासित किया जाएगा इधर भागलपूर जिले में कुल 57 परिक्षा के अंदर बनाए गए हैं जिसमें करीब 50,000 परिक्षा थी बिभिन परिक्षा के अंदरों पर परिक्षा देने पहुँचे बागलपूर सहरी छेतर में कुल 41 परिक्षा केंदर बनाए गए हैं जिसमें 28 छात्र के लिए और 13 छात्राओं के लिए है वही आज पहली पाली में भासा बिसे की परिक्षा हुई जिसको लेकर छात्र छात्राओं में काफी उत्सहा देखा गया जबकि जिला और पुलीस परसासन के दुआरा सुरक्षा के पुखता इंतिजाम किये गए थे सभी 44 एवं परिक्षा केंदरों पर जवानों की तैनाती दिखी वही करीब 100 कैमरे से बिभिन सेंटरों पर परिक्षा की निगरानी की जा रही है गौरतलव हो की भागलपूर जिले में चार आदर्स परिक्षा केंदर बनाया गया है जिसमें एजम बाली का उच बिध्याले मिरजान हाट, एसेस बाली का उच बिध्याले नाथनगर, जिला इसकूल, मौक्षिदा बाली का इंटर इसकूल को आदर्स परिक्षा केंदर मे सजाया समारा गया है नहीं परिक्षार्टियों को परिक्षा केंद्र में जूता मोजा पहन कर परवेश करने की अनुमती नहीं थी परिक्षा के कदाचार मुक्त संचालन को लेकर परिक्षार्टियों को केंद्र में इलेक्ट्रोनिक गैजट मोबाइल या ब्लूथूथ से लागू कर दिया है परबत्ती नाथनगर रूट से आने वाले टोटो को असानंदपूर की तरफ से बिस्बिध्याले रोड होते हुए सराई की तरफ से चलाया जा रहा है बिहार में बीमा भारती के पती और बेटे को लेकर राजनीती तेज है अब जदियू के बिधायक गोपाल मंडल ने भी बीमा भारती को लेकर बड़ी बात कही है उन्होंने कहा कि बीमा भारती को लगता है कि उनके बेटा और पती की गिरफतारी नितिस कुमार करवाए हैं लेकिन ऐसा बात नहीं है उन्होंने कहा कि बीमा भारती के बेटा और पती के नाम हत्यार का लाइसेंस नहीं था इसलिए उसे गिरफतार किया गया इधर पुड़े मामले पर वीमा भारती ने कहा कि उन पर दवाव बनाने के लिए ऐसा किया गया है का मर्जी है कोछ भी कर सकता है किसी का बात अद्री को मा पंट किया सभी को फोन किया है जाएस वी से बात हुआ है यह साथ में ना पार्टी के साथ में है सब दिना पार्टी के साथ मेरे मजगूती से रहा है यकल सक्टैशक्र लेका करने काम किया पुलिस को कारवा है ऑस्तु उसका इस तरह से कर रहा है पुलिस की ओर आगे लोग जो है कि चले जैसे पूल पार की हैं हम लोग रोका गया तो गारी पर दूसरे गारी बैठा लेख चलिए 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 कुछ बताया ने कि क्यों लिए पुलिस करें कि आपके पास अवेज हतियार है क्या कहना है अवेज जांच के भी से लाइसन्स मेरे साथ में है उसक हस्वें उनके बेटा दोनों आदमिए एक गारी पर था और उनकी पतनी नाम से लैसन्स नहीं था इस पर पड़ीश ने पकरा पकर के लोटा के ले गया हाजत में बंत किया वो तो चलना आवएद है हिमको क्वार कि का थिमां si Hi equipment हमनोगों को गालिविज किया कहा से राजस्थान से गालिविज करने लगा सब को उनकी रेटि चिलने लगी हम सोची कि दिवाल है वाइच्छा बात है तब हमको हम जब क्यारी भाई सरकार गिरा में मुठीकर की हाथ रहे लेकिन सरकार बन गईना हम विदायक गुपाल मंदल बोल रहे हैं हम सरकार बना के मुझूद हैं यह कोई दूसरा नहीं हमारा है गाली-गलोज कहाय करते हो हमको बद्दी बद्दी गालियां देदी तब हम भी बिगले उसके उपार उसके बाद तो पत्रकार को गुलाए पत्रकार को गुला के हम निमा भारती का ब्यान दिलवाई और फायार करवाई आरे भारती जनता पार्टी नहीं बलकि कुछ दारू पीए हुए लोग ऐसे करते हैं अब यह भुम्यार बर्क के लोग वही अलवलबक्ते हैं वही गाली गुरूच कियों कोई सरदार होगा कोई होगा इस तफका उन्होंने गाली गुरूच किया तो फैयर हो बे किया जान मारदयें घुली मारदयें ऐसे बलबक्त का भागलपूर मधुसूदनपूर थाना च्छेतर के मंसर गौम में घरेलू बिबाद को लेकर जमकर मारपीट की घटना सामने आई है घटना में दो लोग गंभीर रूप से जक्मी है घटना का कारण परिबारिक बिबाद बताया जा रहा है घटना की सुदना मिलते ही मधुसूदनपूर थानेदार सफदर अली दलबल के साथ मौके पर पहुँचकर मामले की जानकारी ली प्राप्त जानकारी के मुताबिक दूसरी पत्नी के बेटे ने पिता को एक बेटे को ज्यादा मानने की बात पर मारपीट किया इतना ही नहीं सौतेले भाई को भी मारकर लगोलोहान कर दिया घटना को लेकर जख्मी पिता चोटे लाल गोसूदने बताया कि दूद लेने को लेकर चोटे बेटे रोहित ने उन्हें और उनके बेटे के साथ मारपीट की है बहीं नितिस गो स्वामी ने कहा कि घर में पूजा था सौतेले भाई रोहित ने पिता और उनके साथ मारपीट कर जख्मी कर दिया है मारपीट की घटना में रोहित ने अपने हाथ में लोहे का फाइटर पहां लिया था और मुक्के से मार कर हमें जख्मी कर दिया इधर मामले पर मधुसुदनपूर थाना ध्यक्ष मुहम्मद सफदर अली ने बताया कि पारिवारिक बिबाद में एक घर में मारपीट की घटना हुई है अब तक कोई लिखित सिकायत थाना इस्तर पर नहीं मिली है लिखित सिकायत मिलने पर कारवाही की जाएगी धर मारे अदू भाइब वास्ता मारपीट रहे लिखित पर के हम यह लोगार गरागरी करना सुद्वार थाना इसे मारपीट मैया अगरा अगरा थू प्रवाद हूई के अमरापै तरफ सा नहीं हमार था बैट भाई प्र आपपार मारा जिसा होलो होते तो लारबाद है अमरो सबस्ते राव कर्का में पर्सक्राइब पुजा देलें पैसा कर लें देलें पाइना पपा दिल बार पापा चराबा गायत वापोर्स तने होग लिए पर इसे पर इसे परक अपनार घर बनाएं के रहें अलग ना था परीको दिकत रहें आपनों सब कुछ बने लिये रिंकू LED बल्ब हमारे LED लाइट सिर्फ चमकदार नहीं बल्कि एन्वार्मेंट फ्रेंडली भी है तो आज ही लाओ रिंकू LED बल्ब और पाओ एक साल की वारंटी का भरोसा रिंकू LED बल्ब्स नई जनरेशन के स्मार्ट बल्ब्स आज ही संपर्क करे 8651063786 या मेल करे रिंकू LED बल्ब at the rate gmail dot com हमारा पता असाननपूर भागलपूर बिहार 812002 बच्चा जब जन्म लेता है तो कई बार बच्चा तुरत रही रोता है रोने में देर हो जाता है ऐसे में बच्चा अच्छतिक रस्थ हो जाता है और उसके बच्चने की सम्मावना कम हो जाती है और यदी बच्चा तो भविस्वें उसमें बिकलंगता की समश्य आती है ज इसका कोई माकूल इलाज नहीं है और जिन्दगी भर बच्चा मिकलांगता से जूच सकता है। ऐसे में पूरे संसार में कूलिंग ठिरेपी का सहरा लिया जाता है। जन्म से ठीक 6 घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग ठिरेपी दिया जाये तो उसका सीपी की समस्या कम होती है और बचने के भी संभावना बढ़ती है। पहली बार बिहार जारकंड में आपके सहर के स्ने नवजासिसु बालसेवा के अंदर में यह मशीन उपलब्द है। कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में बिलंब हो गया तो आप स्ने नवजासिसु बालसेवा के अंदर में जरू संपर करें। दो दिन पूर्व भागलपूर नाथनगर इलाके में हुई हलकी बारिस के बाद नगर निगम के बाट संख्याचार और रामपूर खुर्द समेत रेलबे पुल अंडर पास के रास्ते में भीसन जलजमाँ हो गया है रामपूर खुर्द पंचायत के महमदपूर के समीप बीच सड़क पर गंदा पानी जमा है वही रहगीरों को नाले के पानी में घुसकर आना जाना पड़ रहा है रेलबे अंडर पास में जलजमाँ से खासकर रामपूर खुर्द के पुरानी सराय छेतर इस्तित कबरिस्तान पहुँचने में लोगों को काफी परिसानी का सामना करना पड़ रहा है बता दे कि इसी रास्ते से लोग जनाजा और सब यात्रा भी लेकर जाते हैं करीब 25 बरसों से यहां के इस्थानिये लोग इसका दंस झेल रहे हैं कई जनपर्टी निधियों ने इसके इस्थाई समाधान का भरोसा चुनाओ के समय दिया लेकिन कोई समाधान आज तक नहीं निकला पुलीस जिला नबगचिया के रंगरा ओपी थाना छेतर अंतरगत मुरली गौं में पेट्रोल छिरक कर जान मारने के मामले में बिध्यानंद सिंग और उसके तीन पोतियों को जिंदा जलाने के परियास मामले में रंगरा ओपी पुलीस ने दो आरोपियों को गिरफतार किया है गिरफतार आरोपितों में रंगरा ओपी के मुरली का परभाकर कुमार उर्फ निर्मल कुमार और सोनु कुमार है बहीं SDPO उमपरकास ने प्रेस बारता कर बिस्तित जानकारी दी उन्होंने बताया कि एक फरवरी की देर रात मूरली गाउं में एक महादलित परिबार के चार सदस्यों को पेट्रोल छिड़क कर जिन्दा जलाने का परियास किया था SDPO उमपरकास ने बताया कि नवगचिया S.P. पूरण जाके नेतरित्व में एक टीम गठित की गई थी और टीम ने तकनीकी अनुसंधान के साथ-साथ पिडित ब्यक्तियों से ब्यान लेने के बाद दो यूबकों को हिरासत में लिया उन्हें बताया कि जल्द ही घटना में सामिल अन लोगों को भी गिरफतार कर जेल भेजा जाएगा यह रंग्रावाट पिय है उसके अंतर मुख्री गाम है इसमें एक और दोट की रातरी में चरीब डूढ़ाई बेज़के लवागों के फैमिली जो जिज्या नंसिंग है उसके साथ कीन की कोपीश होई थी रात में लेक्टी के द्वारा आके उसके पेट्रॉल च़र्ट के अग्रेट से आठ लगा दिया गया जिसके कारण वो फीनों जदफची थी जिन पूनां काथी कंथी वो बहुत खत्तक जल गए और विज्या शिंगी डहाई हो गया इसमें उस समय बोलोग इलाज के लिए यहां से रेटर कर दिया गया है बोलोग बोकारो रांशी और खेज तो इसमें इसे चोप और उनकी पीम के दहारा तक्निकी शहयोग से इसमें कांड में संदिफ्ट देखती जो जिद्या शिंग का बतिजा था उसकी जानत्यारी हुए कि उसने ही पेट्रोल चड़कर अतने शाती के साथ अग लगाया जिसके कारण यह बचना चाहिए गुए बांसर और विने में जो गिरफ्तार कियाग गया निर्मल-कुमार जो बतिजा है और संद्रयक्षयाütünव जो शनु सर मा बदो States कि धिम्यायक्हां को बूल एक 자ै की जो जो फोटी है उन्озмहों के दुख जाने के समया रखना करण दिया गया है। जिसमें उनों है पुतोत के बारे में गर्ठना कारे गर्धने की सब्सきता है। ने आहर का देजान Pang Pend quienes यह में मादर पिधाध का सिहं कर था ह करता ठाहर जिसके कारण दिया बिरूफ किते अप्रक्तिर किया था। पुलवामा हमले में सहीद जवानों को याद करते हुए भागलपूर में सैकड़ो युवाओं ने बुधबार की साम केंडल मार्च निकाला, केंडल मार्च सेंडिस कॉमपॉर्ण से लेकर भगत सिंग चौक तक निकाली गई इस दोरान भारत माता की परतिमा पर पुस्प अर्पित कर सहीद जवानों को सरधान जली दी गई साथी भारत माता की जै बीर सपूत अमर रहे के नारे भी लगाएगे युवाओं ने कहा कि इस दिन हम लोगों को वेलेंटाइन डे नहीं मना कर ब्लैक डे मनाना चाहिए मौके पर बिपुल दूबे चुलबुल, राजा बबलू, मनुरंजन, नितेस, दीपक, छोटू, निखिल समेत के युवाँ मौजुद थे भी गति को प्राप्ति ले लिए जो देश के पर निशाबर हो गए और आज का ये रेली उन सारे युवाओं के लिए एक संदेश भी है जो आज के दिन वेलेंटाइन डे मना रहे है आई हमारा वेलेंटाइन कुछ नहीं होता है सबसे पहला है देश उसके बाद है कुछ हम शौल के लिए वही अपने आप को निशहबर कर सकते है और आज का रेली इसली संदेश देने के लिए था है आज का दीन है और जो भी वेलेंटाइस अधे है आज को ब्लेकित को हरेक executeấn मा बनाहुत नकाले थे और मनालीठे थे कितने संख्या में लोग थे हैं लड़का अवम लड़कियां क्या कहेंगे इस मौके पर इस मौके पर यही कहेंगे सब सरस्ती पुजा मनाथे लेकिन हम पुलगामों में सहीद हुए जवानों का सरधांजली देने के लिए और हमारे देश के जितने भी युवा हैं उनको झाल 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 झाल